हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे एंड खुश होंगे। सो, मैं आप सभी का इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। uh, वैसे तो मैं एनर्जी चेक पे नहीं बनाती हूँ वीडियो, बट इस एनर्जी के ऊपर मेरी गाइडेंस आ रही थी कि मुझे बनाना है वीडियो, मेरे को बनाना है। मेरा इंट्यूशन कह रहा था कि मुझे बनाना है, because ये एनर्जी जो अभी चल रही है ट्विन फ्लेम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा डेंस है। इवन मैं खुद उस एनर्जी को फील कर पा रही हूँ। सो uh, मुझे लगा कि आप में से बहुत सारे लोगों को I hope इस एनर्जी के बारे में जानने की ज़रूरत है या इस बारे में you know information की ज़रूरत है, तभी शायद ये गाइडेंस यूनिवर्स मुझे दे रहे हैं कि बनाओ इस पे वीडियो। और ये वीडियो I hope आप सभी को हेल्प करेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो अभी की जो करंट एनर्जी है ट्विन फ्लेम्स की, वो मैं इस चैनल में बताने वाली हूँ। पहले हम बात करते हैं DivineFeminines की। जो जितनी भी DivineFeminines हैं अभी तक before twenty six July, okay, before twenty six July, उससे पहले वो बहुत ही बैलेंस में थी, अपना सोल पर्पस कर रही थी पूरा, you know happy energy में थी, हाई फ्रीक्वेंसीज में थी, बैलेंस में थी, सब कुछ अच्छा चल रहा था, ओके। बट अभी पिछले दो तीन दिन से जितनी DivineFeminines हैं, इवन जो बैलेंस में थी वो भी अब ऐसा उनको फील हो रहा होगा कि जैसे वो अपना बैलेंस खो रही हैं, जैसे वो अभी बैलेंस में नहीं है, ऐसा उनको लग रहा होगा। मे बी उनकी सांस फूल रही हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा उनको इम्पेशेंट एनर्जी लग रही है, मतलब पेशेंस ही नहीं हो रहा है उनको। ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं क्या करूं, कुछ करना है पर क्या करूं वो नहीं समझ में आ रहा है। अगर जो आपका डेली रूटीन है, अगर आप मेडिटेशन करते हैं, अगर आप पूजा पाठ करते हैं, अगर आप एज अ हीलर काम करते हैं या टैरो रीड करते हैं या कुछ भी जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, ठीक है, बच्चों को देखते हैं, जो भी आप करते हैं, जो आपका डेली रूटीन है, वो डेली रूटीन भी आप पूरा नहीं कर पा रहे हैं अभी पिछले दो तीन दिन से, जितनी DivineFeminines हैं वो। और उनकी भूख में बहुत ज़्यादा डिक्रीज हुआ है, यानी उनको भूख नहीं लग रही है, ठीक है, प्यास बहुत लग रही है, पानी पीने की इच्छा हो रही है और भूख नहीं लग रही है, और ऐसा लग रहा है जैसे पेट फूला हुआ है। ऑलरेडी उनका पेट ऐसा लग रहा है उनको कि जैसे उन्होंने बहुत कुछ खा रखा है, और नींद नहीं आ रही है, कंसंट्रेशन नहीं कर पा रही हैं। अगर वो मेडिटेशन में भी बैठ रही हैं तो उनसे मेडिटेशन नहीं हो रहा है, ठीक है। और उनको बहुत ज़्यादा सेंसेशंस और वाइब्रेशंस हो रहे हैं। बेसिकली जितनी भी DivineFeminines हैं उनको बहुत ज़्यादा सेंसेशन और वाइब्रेशन हो रहा है। उनके थर्ड आई चक्रा पे वाइब्रेशन फील हो रहा है, या उनके लोअर बैक या स्केरल चक्रा में वाइब्रेशन फील हो रहा होगा। लोअर बैक में तो ऐसा लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा पेन है, ठीक है, दर्द वो फील कर पा रही होंगी और उनका थर्ड आई भी बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है फ़िलहाल। अपर पूरा बॉडी जो है उनका जो शोल्डर पार्ट है, ठीक है, बैक नेक है, ये पूरा स्टिफ हो रहा होगा, बॉडी बहुत ज़्यादा स्टिफ हो रही है मतलब, और ऐसा लग रहा है जैसे बॉडी में ताकत ही नहीं है, ऐसा फील कर रही है डिवाइन फेमिनिन्स। बहुत ज़्यादा लो एनर्जी फील कर रही है बेसिकली। सो हो सकता है आप लोगों की सांस भी फूल रही हो, ऐसा भी हो सकता है, और बॉडी टेम्परेचर भी इंक्रीज हो रहा है, ऐसा लग रहा है डिवाइन फेमिनिन्स को जैसे उनको फीवर है, बट फीवर नहीं है, ठीक है, बट ऐसा वो उनको फील हो रहा है कि जैसे कि उनको फीवर है, ठीक है। और और जो मैंने सिम्टम्स देखे अभी जो मुझे ज़्यादा दिखाई दे रहा है वो ये है DivineFeminine एनर्जी के लिए कि मे बी आपको बहुत सारे इन्फिनिटी साइंस दिख रहे हों, ठीक है, अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह पे आपको बहुत सारे इन्फिनिटी साइंस दिख रहे हों, हो सकता है। सो डिवाइन फेमिनिन्स आप सबको इन्फिनिटी साइंस बहुत ज़्यादा दिख रहे होंगे जगह जगह पे, ठीक है, और बटरफ्लाइज देख पा रहे होंगे आप लोग बहुत ज़्यादा अपने आसपास, ग्रीन कलर की, लाइट ग्रीन कलर की, या ऑरेंज ब्लैक कलर की, या पिंक कलर की, ठीक है, या डार्क पिंक कलर की, ठीक है। बहुत सारे पिजन्स देख रहे होंगे आप लोग, या बहुत सारे रेनबोज आपको आसपास बहुत ज़्यादा रेनबो दिख रहे होंगे। और ज़्यादा आपको जो नंबर सिंक्रोसिटीज़ है अभी, जो आपको एंजल नंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा नंबर चेंज हुए हैं, और जो नंबर्स अभी आपको डिवाइन फेमिनिन्स जो दिख रहे होंगे वो eighty eight, three three three, triple three, double one double four, seventy seven, one triple three, one double four, one double five, four four four, four one four, four zero four, two two two, two two zero, two one two या one one one, five five five, one one zero, one zero one, one two three four, फिर one two two one, twelve twenty one, twelve twelve, three nine six, five five zero, eleven fifty five, one two three one. So इनमें से बहुत सारे नंबर्स आपको हो सकता है दिख रहे हों। ये नंबर्स हैं जो मुझे निकल के आए हैं कि जो आपको दिख रहे होंगे। सो ये है डिवाइन फेमिनिन्स की एनर्जी, ठीक है। और डिवाइन फेमिनिन्स आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये हो क्या रहा है, समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये हो क्या रहा है, because इतनी ज़्यादा बैलेंस में होने के बाद भी, इतना ज़्यादा अपना रूटीन फॉलो करने के बाद, अपना सोल पर्पस पूरा करने के बाद, अभी ये दो दिन से तीन दिन से क्या एनर्जी चल रही है जो इतना ज़्यादा तकलीफ हो रही है, कुछ मन नहीं कर रहा डिवाइन फेमिनिन्स का करने का, ठीक है। सो ये एनर्जी है डिवाइन फेमिनिन्स की। अब मैं बात करती हूँ कि DivineMasculine की क्या एनर्जी है, फिर मैं आपको बताऊंगी कि ये सब कुछ हो क्यों रहा है, ये एनर्जी हो क्यों रही है।
सो DivineMasculine की एनर्जी फ़िलहाल ये है कि वो उनकी अवेकनिंग हो रही हो रही है बेसिकली। सारे DivineMasculine जो हैं, ठीक है, उनकी अवेकनिंग की जा, कराई जा रही है बेसिकली। सोल शॉक दिए जा रहे हैं, उनके सारे चक्र एक्टिवेट हो रहे हैं, उनके ऊपर कार्मिक अटैक्स बढ़ा दिए गए हैं यूनिवर्स की साइड से, ठीक है। अगर वो थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं तो उनकी साइड से कार्मिक अटैक्स इंक्रीज हो गए हैं। अगर वो बिजनेस करते हैं या फिर वो जॉब में हैं तो हो सकता है बहुत सारे कार्म जो हैं DivineMasculines उनकी करियर ख़त्म हो रहा है, उनकी जॉब चेंज हो रही है, जॉब जा रही है, या उनका बिजनेस पूरा लॉस में जा रहा है। सो बहुत ज़्यादा कार्मिक अटैक्स उनके ऊपर इंक्रीज कर दिए जा रहे हैं। बेसिकली उनको सोल शॉक दिया जा रहा है ताकि वो एक्टिवेट हो सके, ताकि उनकी अवेकनिंग हो सके, उनका ईगो, उनका गुस्सा, वो सब कुछ उनका you know ego death basically उनको जाया जा रहा है। Because जितने भी DivineMasculines जो कि बहुत ज़्यादा स्टबन थे बोल सकती हूँ, उनमें बहुत ज़्यादा हाई ईगो पावर, ईगो ज़्यादा था जिनके अंदर, उनको बहुत कहते हैं ना बहुत बुरा वाला यूनिवर्स उनको सोल शॉक दे के उनको एक्टिवेट कर रहा है। बट आप लोगों को परेशान नहीं होना है DivineFeminines, ठीक है। उनको एक्टिवेट होने दीजिए, उनकी अवेकनिंग होने दीजिए, ठीक है। उनकी अभी अवेकनिंग हो रही है, वो फील कर पा रहे हैं, और जितने भी DivineMasculines हैं वो बहुत ज़्यादा फ़िलहाल गुस्से वाली एनर्जी में है, ठीक है। सो वो इतनी लो फ्रिक्वेंसी में है जिसका मिरर आपके ऊपर आ रहा है कि आप भी लो फ्रिक्वेंसी में हैं। मे बी हो सकता है आप लोगों को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा हो, और अगर गुस्सा नहीं भी आ रहा है तो आपको बहुत ज़्यादा लो फील हो रहा हो, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं मिरर कर रहे हो उस एनर्जी को, you know mirror कर रहे हो अपनी DivineMasculine की एनर्जी को, ठीक है। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है, और DivineMasculines को अवेकन होने दीजिए, उनको डील करने दीजिए, उनको अवेकन होने दीजिए, उन्हें DivineMasculine बनने दीजिए, ठीक है। टाइम दीजिए, हीलिंग होने दीजिए उनकी। और उनको भी नहीं समझ में आ रहा है कि उनके साथ हो क्या रहा है अभी तक, ठीक है। जो DivineMasculines को पता था कि वो, अ, उनकी फेमिनिन अगर उनको बताती भी थी या उन्होंने बताया भी था कि वो ट्विन फ्लेम जर्नी में है या ऐसा कुछ होता है, तो उन्होंने नहीं मानी थी ये बात। तो अब जा कर के उनको यूनिवर्स डिवाइन उनको ये सब कुछ समझा रही है कि आप एक ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आप, आपका सच क्या है, ठीक है, वो उनको कराया जा रहा है बेसिकली। सो, अगर वो आपको नहीं भी कांटेक्ट कर रहे हैं तो अच्छी बात है DivineFeminines, वो आपको नहीं कांटेक्ट कर रहे हैं समय तो, ठीक है। अगर आप नो कांटेक्ट जोन में हैं तो अच्छा है, उनको, अ, उनके पीछे मत भागेगा, चेजिंग एनर्जी में मत आइएगा, ठीक है। अ, क्योंकि DivineFeminine एनर्जी फिलहाल ऐसी है कि उनका ध्यान नहीं चाहते हुए भी DivineMasculine के ऊपर ही जा रहा है बार बार। उनको ऐसा फील हो रहा, हो रहा होगा कि मैं तो सरेंडर एनर्जी में थी, मैं चेजिंग एनर्जी में क्यों आ रही हूँ। सो आप चेजिंग एनर्जी में नहीं आ रहे हैं, आप सिर्फ मिरर कर रहे हैं अपने DivineMasculine को।
ठीक है। सो उनको होने दीजिए, वो अब, अ, यूनिवर्स को पता है कि कैसे DivineMasculine को, अ, अवेकन किया जाए, कैसे उनको जगाया जाए, और वही हो रहा है। अब ये क्यों हो रहा है, ये इतनी स्ट्रांग और डेंस एनर्जी है क्यों, अब उस बात पे आ जाते हैं। ट्वेंटी एट्थ जुलाई से एट्थ अगस्त तक Lion's Gate डोर, जिसको हम पोर्टल बोलते हैं, वो ओपन अप हो रहा है, ठीक है। अब जो ट्वेंटी एट्थ जुलाई है, जो कि आज की तारीख है, ठीक है, आज से उसका इफेक्ट शुरू हो गया है और एट्थ अगस्त तक उसका वो जो गेट है वो ओपन रहेगा इस एनर्जी का। और ये एनर्जी बहुत ही हाई एनर्जी है। जितने भी ट्विन फ्लेम्स हैं, जितने भी स्टार सीड्स हैं, जितने भी लाइट वर्कर्स हैं, उन सबको अपने सोल मिशन पे एक्टिवेट किया जा रहा है, उनको खड़ा किया जा रहा है यूनिवर्स द्वारा कि उठो और अपना, अपने हायर सेल्फ, अपने ट्रुथ को पहचानो और अपना सोल पर्पस मिशन पूरा करो। अगर हीलिंग नहीं हुई है तो हील करो खुद को। सो बेसिकली उनका एक्टिवेशन चल रहा है, जितने भी स्टार सीड्स हैं, जितने भी लाइट वर्कर्स हैं, जितने भी ट्विन फ्लेम्स हैं। सो ये बहुत ही, अ, डेंस एनर्जी है। सो बेसिकली अगर मैं आपको समझाऊं तो ये वो एनर्जी है जहां शिवा सब कुछ, कहते हैं ना, डिस्ट्रॉय करते हैं, सब कुछ, अ, ख़त्म कर देते हैं ताकि एक नई शुरुआत कर सके, ठीक है। एक वो डिस्ट्रॉय इसलिए कर रहे हैं पुरानी चीज़ों को ताकि कुछ नई शुरुआत हो सके, न्यू क्रिएशन बन सके। सो ये वही एनर्जी है, ठीक है, ताकि आप लोग अपनी पावर में आ सकें, जो आपकी रियल पावर है, आप अपने सच को पहचान सकें, ठीक है। सो डरना नहीं है, ये बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है, ऐसा बता सकती हूँ मैं आपको, ठीक है। एंडिंग्स चल रही हैं, न्यू बिगनिंग्स चल रही हैं, ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, डेथ एंड रीबर्थ वाली एनर्जी है, ठीक है। अ, शिव जी जो हैं हमारे, वो सब कुछ ख़त्म कर रहे हैं DivineMasculines की लाइफ से भी और फेमिनिन्स की लाइफ से भी, जो उनको सर्व नहीं करता, उनके सोल मिशन को ले, उनके सोल मिशन तक उनको लेके आया जा रहा है बेसिकली, ठीक है, ताकि आप न्यू क्रिएट कर सकें, जिसलिए आपका बर्थ हुआ है इस धरती पे, इस मदर अर्थ पे, प्लैनेट अर्थ पे, तो वो आप उस मिशन को पूरा कर सके, इसलिए वो इस, अ, पुरानी चीज़ों को ख़त्म कर रहे हैं DivineMasculine एनर्जी की लाइफ से भी और DivineFeminine एनर्जी की लाइफ से भी। अब आते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। अगर आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपको आराम करना है तो आप आराम कीजिए, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपको सोना है तो बॉडी को रेस्ट दीजिए। बेसिकली सीधा ज़्यादा सोइएगा because lower back pain बहुत ज़्यादा है, I know सभी डिवाइन फेमिनिन्स आपको लोअर बैक है, पेन होगा, सो आप कमर को थोड़ा सा रेस्ट दीजिए, लेकिन चक्रा बैलेंसिंग और अपना मेडिटेशन कीजिए, जितना हो सकता है उसको कीजिए। हो सकता है मन नहीं करेगा क्योंकि इम्पेशेंट एनर्जी है, ठीक है, कंसंट्रेशन नहीं हो रहा है, बट फिर भी चालू रखिए।
सो चक्रा बैलेंसिंग कीजिए, अपनी एनर्जी को क्लिनज कीजिए, ऑरा क्लिनजिंग जिसको हम बोलते हैं, अपनी एनर्जी क्लिनजिंग जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। जो आपका मन कर रहा है वो कीजिए। हो सकता है समय मीठा खाने का मन करे, कुछ लोगों की डाइट बढ़ी भी है, ठीक है, इंक्रीज भी हुआ है, बट जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ जिनकी एनर्जीज, क्योंकि ऑलरेडी आपकी बॉडी में एनर्जी ज़्यादा है DivineFeminines, तो आपकी, आपको भूख कम लग रही होगी। सो कोई बात नहीं अगर आपको भूख नहीं लग रही है तो, और अपने आप को ग्राउंड कीजिए, अपनी एनर्जी को नेचर के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए, थोड़ा हवा में जाइए, पार्क में अगर हो सकता है तो पार्क जा सकते हैं, गार्डन जा सकते हैं, अगर नहीं भी जा सकते हैं तो आपके यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं जिसमें आप नेचर के साथ देख सकते हैं, नेचर के वीडियोस देख सकते हैं। और कोशिश कीजिए कि जितना हो सकता है आप अपने आप को हायर फ्रिक्वेंसीज में रखें, अपनी एनर्जी को क्रिएटिव साइड पे लगाएं, ठीक है। पेशेंस रखिएगा DivineFeminines, बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है। मैं बहुत खुश हूँ एक्चुअली, मेरे को अभी <laughs> रोना जैसा भी आ रहा है बिकॉज बहुत ही खूबसूरत एनर्जी के साथ I know चीज़ें जो चल रही हैं वो अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, ऐसा लग रहा होगा कि क्या हो रहा है हमारे साथ में, बट इसका ट्रांसफॉर्मेशन, आफ्टर ट्रांसफॉर्मेशन आपको बहुत ही खूबसूरत रिवॉर्ड बोल सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत ब्लेसिंग्स आपके लाइफ में आई हैं, ठीक है। सो ब्लेस्ड हैं आप लोग, और मैं बहुत सारी हीलिंग, बहुत सारी आ, कहते हैं ना डिवाइन ब्लेसिंग्स और हैप्पी एनर्जीज आप सभी को भेज रही हूँ, जितने भी ट्विन फ्लेम्स मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं। और अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। तब तक अपने आप को ध्यान रखिए, कोशिश कीजिए, हो सकता है जितना ज़्यादा हो सकता है पानी पीजिए, मूवीज़ देखिए, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, ओके। अगर कुछ नहीं हो रहा है, सोने का मन कर रहा है तो सोइए, ठीक है, आराम कीजिए, कोई बात नहीं। अभी फ़िलहाल आपकी बॉडी एक ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रही है तो आपको आराम की ज़रूरत भी है, ठीक है। सो ध्यान रखिए आप सब अपना, और यही मैं इस वीडियो को रोकती हूँ। And take care of yourself and see you soon.